हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल PCS Maker पे। तो फ्रेंड्स, मैं मनीष आर्या आज जो एक टॉपिक लेके आया हूँ, हमारा बिहार स्पेशल सेशन चल रहा था और आज जो हम लोग पढ़ेंगे फ्रेंड्स वो बिहार का मध्यकालीन इतिहास। तो Medival History बिहार का हम लोग पढ़ेंगे। इससे पहले हम लोग बिहार का प्राचीन इतिहास कंप्लीट कर चुका हूँ। अगर आप नहीं देखे होंगे फ्रेंड्स तो प्लीज़ आप PCS Maker के प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर आपको बिहार स्पेशल जीके का सेशन मिलेगा और आपके जो बीपीएससी लेवल तक जो भी एग्जाम है ना, बीपीएससी हो गया या एसएससी बिहार एसएससी हो गया, एनफोर्समेंट एसआई हो गया या बिहार कांस्टेबल, किसी भी एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे होंगे तो वो वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि फ्रेंड्स अब की बार एसआई पार। तो देखिए आज हमारा bihar Gk का क्लास नंबर सिक्स है। इससे पहले फाइव क्लास नहीं देखेंगे तो प्लीज़ फ्रेंड्स आप एक बार जाइए और इसका पीडीएफ लेने के लिए फ्रेंड्स आप एक बार क्या कीजिए कि आप telegram से ज्वाइन होकर इसका पीडीएफ ले सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो आते हैं अपने पॉइंट पर। तो आज देखते हैं हमारा बिहार का मध्यकालीन इतिहास। तो बिहार के मध्यकालीन इतिहास ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके बीपीएससी एग्जाम लेवल में। ठीक है, तो देखिए फर्स्ट पॉइंट है कि बिहार में तुर्क सत्ता का वास्तविक संस्थापक बख्तियार खिलजी को माना जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए यहाँ पे कि बिहार में जो तुर्क सत्ता का जो वास्तविक संस्थापक कौन थे, तो बख्तियार खिलजी के माना जाता है। नेक्स्ट है आपका कि बख्तियार खिलजी ने ग्यारह सौ अंठानवे ईस्वी में उदंतपुरी यानी कि बिहार शरीफ पर विजय प्राप्त किया था। तो कब प्राप्त किया था, तो ग्यारह सौ अंठानवे कहाँ पे, तो उदंतपुरी ये कहाँ पे है, तो बिहार में प्राप्त किया था। नेक्स्ट पॉइंट है आपका कि इल्तुतमिश ने बारह सौ पच्चीस ईस्वी में बिहार पर आक्रमण किया था। ये इंपॉर्टेंट है कि इल्तुतमिश ने बिहार पर कब आक्रमण किया था, तो बारह सौ पच्चीस यानी कि बारह सौ पच्चीस ईस्वी पे किया था। नेक्स्ट पॉइंट है कि मलिक जानी को इल्तुतमिश ने अपना पहला सूबेदार नियुक्त किया था। ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि इल्तुतमिश ने अपना पहला सूबेदार किसे नियुक्त किया, तो मलिक जानी को नियुक्त किया। नेक्स्ट है आपका कि मोहम्मद बिन तुगलक ने के काल में दरभंगा में एक दुर्ग तथा जामा मस्जिद का निर्माण करवाया गया था एवं इस शहर का नाम बदलकर तुगलपुर कर दिया गया। ठीक है, तो मोहम्मद बिन तुगलक के काल में दरभंगा में एक दुर्ग तथा जामा मस्जिद का निर्माण करवाया गया था और इस शहर का नाम बदलकर क्या रखा गया, तो तुगल तुगलकपुर रख दिया गया। नेक्स्ट है आपका कि फिरोज शाह तुगलक एवं बिहार के प्रसिद्ध संत शेख अहमद चिरमपोश के मुलाकात की जानकारी सीरते फिरोज शाही में मिलती है। किसमें मिलती है, तो सीरते फिरोज शाही में यह जानकारी मिलती है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका कि सिकंदर लोदी ने चौदह सौ पंचानवे छियानवे ईस्वी में दरिया खां नुहानी को बिहार का राज्यपाल नियुक्त किया। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। किसे नियुक्त किया, तो दरिया खां नुहानी ने। किसने, तो सिकंदर लोदी ने। कब, तो उन्नीस सौ पंचानवे छियानवे ईस्वी में। अब देखिए फ्रेंड्स आपका नुहानी वंश ये देखते हैं। तो देखिए इसका पॉइंट क्या है, नुहानी वंश का उदय मूल रूप से सिकंदर लोदी के शासनकाल में हुआ था। इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और नेक्स्ट पॉइंट है आपका कि बिहार शरीफ अभिलेख के अनुसार चौदह सौ पंचानवे छियानवे ईस्वी में सिकंदर लोदी ने हुसैन शाह सरकी को पराजित कर दरिया खां नुहानी को बिहार का प्रमुख प्रभारी शासक नियुक्त किया, जो बारह सौ तेईस ईस्वी तक शासक बना रहा। ठीक है, तो इस सब पॉइंट देखिए फ्रेंड्स, ये जरूरी नहीं कि आपका सब पॉइंट से इंपॉर्टेंट है, बस एक बार उसको रीड करते जाइएगा। जो मैं आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा मैं आपको बता दूंगा, ताकि आपके आने वाले बीपीएससी लेवल तक एग्जाम में एक भी क्वेश्चन आपके PCS maker YouTube channel से ना छूटे। तो प्लीज़ फ्रेंड्स आपको डिटेल में पढ़िए, क्योंकि डिटेल में पढ़िएगा। और देखिए फ्रेंड्स, इसको हम लोग रीड करने के बाद ना आपको लास्ट में इसका टेस्ट लिया जाएगा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का, तो उसे भी आप जरूर दीजिएगा, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। क्योंकि आप अगर इसको पढ़ लेते हैं उसका टेस्ट देने का मज़ा ही कुछ अलग रहता है। ठीक है, तो नेक्स्ट पॉइंट है आपका कि दरिया खां नुहानी मृत्यु के पश्चात इसका पुत्र वहार खां नुहानी प्रशासक बना। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट आप देखिएगा कि इसने स्वयं को स्वतंत्रता शासक घोषित किया और सुल्तान मोहम्मद की उपाधि धारण की। किसे? तो दरिया खां नुहानी। ठीक है, नेक्स्ट है आपका इब्राहिम लोदी ने कनकपुरा युद्ध में मोहम्मद शाह नुहानी को पराजित किया। तो किसने पराजित किया किसको? तो इब्राहिम लोदी ने कनकपुरा युद्ध में मोहम्मद शाह नुहानी को पराजित किया। ठीक है, नेक्स्ट है आपका कि अपने अल्प वयस्क पुत्र जलाउद्दीन उर्फ जलाल खां को पंद्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी में शासक नियुक्त किया तथा फरीद खां उर्फ शेर खां को उसका संरक्षक नियुक्त किया। ठीक है, तो एक बार रीड कर लीजिएगा। अब देखिए फ्रेंड्स आपका है चेरो वंश। ठीक है, तो चेरो वंश से भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। तो देखिएगा इसमें फर्स्ट पॉइंट क्या है कि पाल वंश के पतन के पश्चात चेरो नामक जनजातीय राज्य का उदय हुआ। इंपॉर्टेंट है कि पाल वंश के पतन के बाद किस राज्य का उदय हुआ, तो याद रखिए चेरो नामक राज्य का उदय हुआ। नेक्स्ट पॉइंट है क्या कि चेरो का राज्य क्षेत्र शाह शाहाबाद, सारण, मुजफ्फरपुर, चंपारण तथा पलामू जिले तक विस्तृत था। ठीक है, नेक्स्ट है आपका कि शाहाबाद जिले में चेरो राज्य चार भागों में विभक्त था। ठीक है, कितने भागों में विभक्त था? तो चार भागों में विभक्त था। अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट है आपका कि बिहिया में धुदिलिया नामक चेरो सरदार का मुख्यालय था। भोजपुर का चेरो राजा सीताराम तथा मुख्यालय तिरावन था। तृतीय राज्य का मुख्यालय चैनपुर तथा चतुर्थ राज्य का मुख्यालय देव मार्कंडे था। ठीक है, देखिएगा नेक्स्ट, आप बस इसको रीड कीजिएगा। नेक्स्ट है आपका कि पलामू के चेरों का सबसे महान शासक मेदिनी राय था। ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है, पलामू के चेरों का सबसे महान शासक कौन था? तो मेदिनी राय था, जिसका राज्य गया, राज गया, दाऊदनगर, रामगढ़ एवं अरवल तक विस्तृत था। मोदिनी राय के पश्चात उसका पुत्र प्रताप राज राय राजा बना था। ठीक है, अब देखिए बिहार में अफगान शासक, ये इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, देखिएगा। तो ये फर्स्ट पॉइंट है इसका कि पानीपत के प्रथम युद्ध 1526 में एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आते हैं कि पानीपत का प्रथम युद्ध कब लड़ा गया था, 1526 याद रखिएगा। के उपरांत दरिया खां के पुत्र बहार खां ने खुद को स्वतंत्र शासक घोषित कर दिया। नेक्स्ट है आपका शेर शाह सूरी, ये इंपॉर्टेंट है। शेर शाह सूरी का जन्म चौदह सौ बहत्तर ईस्वी में हुआ था। इनका पिता का नाम हसन खां था, जो सासाराम का जागीरदार था, ठीक है। और शेर शाह के बचपन का नाम क्या था, तो फरीद खां, ये इंपॉर्टेंट है। शेर शाह के बचपन का नाम क्या था, फरीद खां। और याद रखिए फ्रेंड्स, जो ग्रैंड ट्रंक रोड है वो शेर शाह सूरी ने ही बनवाया था, ग्रैंड ट्रंक रोड। नेक्स्ट है आपका कि जौनपुर में शिक्षा ग्रहण करने के उपरांत सासाराम में अपने पिता की जागीर का प्रबंध करने लगा, ठीक है। बस पॉइंट रीड कीजिएगा। नेक्स्ट पॉइंट आपका है कि एक बार शिकार पर गए बहार खां नुहानी पर एक शेर ने आक्रमण कर दिया और फरीद खां ने तलवार की एक ही वार से शेर को मार गिराया, जिसमें बहार खां प्रसन्न होकर उसे शेर खां की उपाधि प्रदान की। ये इंपॉर्टेंट थी, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्वेश्चन ऐसे एग्जाम में आता है कि शेर खां की उपाधि किसने दी, तो याद रखिएगा बहार खां ने शेर खां की उपाधि दी, ठीक है। और तो क्यों दी, देख लिए, क्योंकि वो एक बार में शेर पे जब आक्रमण किया था तो उसने मार दिया था, तो इसलिए उनको शेर खां की उपाधि की, ठीक है। नेक्स्ट है आपका कि शेर खां जलाल खां का संरक्षण नियुक्त किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका कि शेर खां चंदेरी के युद्ध में बाबर की ओर से लड़ा था। ये इंपॉर्टेंट है कि शेर खां ने चंदेरी के युद्ध में किससे लड़ा था, तो बाबर से लड़ा था, ठीक है। जैसे भी क्वेश्चन घुमा के पूछ दे। नेक्स्ट पॉइंट है आपका कि पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में बंगाल के शासक नुसरत शाह को पराजित कर शेर खां ने हजरत आला की उपाधि धारण कर दक्षिण बिहार का शासक बना। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये है कि हजरत आला की उपाधि कब धारण की, तो पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में बंगाल के शासक नुसरत शाह को पराजित कर शेर खां ने, किसे, तो नुसरत खां को पराजित किया था, तब शेर खां को हजरत आला की उपाधि धारण की थी और दक्षिण बिहार पर वो क्या है, तो शासक बना था, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट आपका देखिएगा कि सूरजगढ़ के युद्ध पंद्रह सौ छत्तीस, याद रखिएगा सूरजगढ़ का युद्ध कब हुआ, पंद्रह सौ छत्तीस में, ठीक है। में शेर शाह ने सुल्तान महमूद शाह और, और नुहानियों की संयुक्त सेना को परास्त कर बिहार में अपना राजनैतिक वर्चस्व स्थापित किया था, ठीक है। तो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट ये है कि सूरजगढ़ के युद्ध कब लड़ा गया, तो पंद्रह सौ छत्तीस ईस्वी में, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका कि पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी में हुमायूं को चौसा के युद्ध में परास्त करने के उपरांत शेरशाह ने सुल्तान ए आदिल की उपाधि धारण की। ये इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, ठीक है। क्या इंपॉर्टेंट ध्यान रखिएगा कि हुमायूं को चौसा के युद्ध में परास्त कब किया था, तो पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी में, और इसके दौरान सुल्तान ए आदिल की उपाधि धारण की थी, ठीक है।
नेक्स्ट है आपका 1540 ईस्वी में हुमायूं को कन्नौज बिलग्राम के युद्ध में पराजित कर शेरशाह ने दिल्ली पर अधिकार कर लिया था। ठीक है, आगे आपका नेक्स्ट पॉइंट है कि शेरशाह द्वारा मारवाड़ युद्ध 1544 ईस्वी, मारवाड़ जो युद्ध हुआ था वो 1544 ईस्वी में हुआ था, के दौरान कहा गया एक प्रसिद्ध कथन, मैं मुट्ठी भर बाजरे के लिए लगभग हिंदुस्तान का साम्राज्य खो चुका था। तो याद रखिए, याद रखिएगा, तो देखिए ये लाइन ऐसे एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि मैं मुट्ठी भर बाजरे के लिए लगभग हिंदुस्तान का साम्राज्य खो चुका था, यह कथन किसके द्वारा कहा गया था? तो शेरशाह, शेरशाह द्वारा मारवाड़ युद्ध के दौरान यह कहा गया था। नेक्स्ट है आपका कि 1545 ईस्वी में कालिंजर के जिले पर उक्का नामक अग्निशास्त्र से आक्रमण के दौरान किले की दीवार से एक गोला लगकर पास रखे बारूद पर गिरा, जिस विस्फोट से शेरशाह की मृत्यु हो गई। उस समय कलिंजर का शासक कौन था? तो कीरत सिंह था। ठीक है, तो याद रखिए शेरशाह की मृत्यु कैसे हो गई, तो ये जो कलिंजर के किले पर जो उसका उक, उक्का नामक अग्निशास्त्र से आक्रमण के दौरान किले की दीवार से एक गोला लगकर पास रखे बारूद में गिर गया और जिससे विस्फोट के कारण शेरशाह की मृत्यु हो गई। उस समय कलिंजर के शासक कौन थे? तो याद रखिए कीरत सिंह थे। तो ऐसे एग्जाम में आ सकते कि जब इनकी मृत्यु हुई थी उस समय कलिंजर के शासक कौन थे? तो कीरत सिंह था। नेक्स्ट है आपका कि शेरशाह ने ही सर्वप्रथम सासाराम में पट्टा और कबूलियत प्रथा का प्रारंभ किया। ये इंपॉर्टेंट है कि शेरशाह ने सर्वप्रथम सासाराम में किसका प्रारंभ किया? तो पट्टा और कबूलियत प्रथा को प्रारंभ किया। नेक्स्ट पॉइंट है आपका कि शेरशाह ने जब्त प्रणाली नामक राजस्व व्यवस्था की शुरुआत की थी। याद रखिएगा कि जब्त प्रणाली नामक राजस्व की व्यवस्था की किसने शुरू की थी? तो शेरशाह ने। इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है आपका कि शेरशाह के काल में भू राजस्व की दर एक बटा तीन थी। ये भी इंपॉर्टेंट है कि शेरशाह के काल में भू राजस्व दर की कितनी थी? तो एक बटा तीन, और इसे नगद और पैदावार दोनों रूप में स्वीकार किया जाता था। नेक्स्ट है आपका कि सहसराम शेरशाह का प्रशासनिक प्रयोगशाला था। नेक्स्ट पॉइंट है आपका कि शेरशाह के काल में भूमि की माप के लिए 32 अंकों की गज ए सिकंदरी का प्रयोग किया जाता था। ये इंपॉर्टेंट है कि शेरशाह के काल में भूमि के माप के लिए किसका उपयोग किया जाता था? तो गज ए सिकंदरी का प्रयोग किया जाता था। नेक्स्ट पॉइंट है आपका कि शेरशाह ने 178 ग्रेन के चांदी का रुपया और 380 ग्रेन के तांबे का दाम नामक सिक्का चलाया। दाम याद रखिएगा कि शेरशाह ने कौन से नाम का सिक्का चलाया था? तो दाम नामक सिक्का चलाया था। अब देखिए यहाँ पे आगे पॉइंट कि शेरशाह के काल में ही ग्रैंड ट्रंक रोड का निर्माण किया गया था। बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछे हुए हैं। नेक्स्ट पॉइंट है आपका कि शेरशाह ने प्रत्येक एक कोस की दूरी पर एक सराय का निर्माण करवाया। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है कि शेरशाह ने दीन पनाह को तोड़कर दिल्ली में पुराने किले का निर्माण करवाया।
एवं इसी किले के अंदर किला ए कुहना का निर्माण कराया था। ठीक है, किला ए कुहना का निर्माण दिल्ली के पुराने किले में करवाया था। नेक्स्ट पॉइंट है आपका कि शेरशाह ने पाटलिपुत्र को पटना के नाम से 1541 ईस्वी में पुनः स्थापित किया। इंपॉर्टेंट है ये कि शेरशाह ने पाटलिपुत्र को पुनः कब पटना कहा था, तो 1541 में इसे पुनः स्थापित किया था। नेक्स्ट है आपका कि शेरशाह ने अपना जीवन काल में ही सासाराम में अपने मकबरे का निर्माण शुरू करवाया था, जिसे उसके मृत्यु के उपरांत उसके उत्तराधिकारी इस्लाम शाह ने पूरा करवाया था। यहाँ पे ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले शेरशाह ने अपने जीवन काल में ही सासाराम में अपने मकबर अपने मकबरे का निर्माण तो शेरशाह ने स्टार्ट किया था, लेकिन इसे कंप्लीट किसने किया था, तो उनके उपरांत उसके उत्तराधिकारी जो था उस इस्लाम शाह ने पूरा करवाया था उनके मृत्यु के बाद। नेक्स्ट है कि शेरशाह का मकबरा इंडो इस्लामिक स्थापत्य कला का सुंदरतम नमूना है। ठीक है, और इन इसके वास्तुकार अलीवाल खान थे एवं इस मकबरा का निर्माण 1540 ईस्वी में 1540 से 1545 ईस्वी के बीच किया गया था, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है आपका कि शेरशाह के शासनकाल में बिहार में सात सरकारों प्रमंडलों थी। शेरशाह ने पटना नगर एवं पटना किले के निर्माण में पाँच लाख रुपए खर्च किए थे। बस इसको रीड कीजिएगा। नेक्स्ट है आपका कि अब्दुल्ला की रचना तारीख़ दाऊदी में शेरशाह द्वारा पटना का दुर्ग और पटना को राजधानी बनाने की चर्चा मिलती है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है आपका कि शेरशाह ने सासाराम रोहतास के के किले का निर्माण करवाया था। ये इंपॉर्टेंट है कि शेरशाह ने सासाराम रोहतास के किले का निर्माण किसने करवाया था, तो शेरशाह ने करवाया था। नेक्स्ट पॉइंट है कि शेरशाह का मकबरा वर्गाकार आकृति का है। इसका निर्माण लाल बलुआ पत्थर एक सौ बाईस फीट ऊंचा से किया गया है, जो कि एक कृत्रिम झील पे खड़ा है। तो ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। शेरशाह का मकबरा जो किस आकृति का है, तो वर्गाकार है। ठीक है, और इसका निर्माण लाल बलुआ पत्थर से किया मतलब किया गया था और ये इसकी ऊंची कितनी है, तो 122 फीट इसकी ऊंचाई है। अब देखिए यहाँ पे नेक्स्ट है कि शेरशाह की मृत्यु के उपरांत उसका पुत्र इस्लाम शाह शासक बना। तो याद रखिएगा शेरशाह के पुत्र का नाम क्या था, तो इस्लाम शाह, या इस्लाम शाह के पिता के नाम क्या है, तो शेरशाह। ये ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में। ठीक है, नेक्स्ट है आपका कि 1555 ईस्वी में अफगानों को परास्त कर हुमायूं पुनः दिल्ली का सुल्तान बना। तो ये भी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे मध्यकालीन बिहार के प्रमुख अभिलेख है। तो देखिए बुद्ध सेन का बोध गया अभिलेख, ठीक है, बिहार शरीफ का प्रस्तर अभिलेख, संग, संग, संग्राम गुप्त का पंचोभ ताम्रपत्र अभिलेख। नेक्स्ट है आपका मोहम्मद बिन तुगलक का बेनीवन अभिलेख, फिरोज शाह तुगलक का राजगीर अभिलेख और खड़गपुर के राजगीर अभिलेख हो गया, और भभुआ में शेरशाह का अभिलेख, और यहाँ पे क्या है कि खैरवार प्रमुख प्रताप धवल के तीनों अभिलेख। तो एक बार बस अभिलेख को आप लोग रीड कर लीजिएगा फ्रेंड्स। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट है आपका कि बिहार में मुगलों का प्रभाव क्या था उसके बारे में देखते हैं, और ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ठीक है, ये भी नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा कि बाबर ने जलाल खां को बिहार का प्रशासक नियुक्त किया था। ये इंपॉर्टेंट है कि बाबर ने जलाल खां को बिहार का प्रशासक नियुक्त किया था। अब देखिए अकबर काल, ये अकबर काल में 12 मार्च 1576 को हुसैन खां मुजफ्फरपुर मुजफ्फरपुर खां सॉरी मुजफ्फर खां, ये पे मुजफ्फर खां एवं टोडरमल की संयुक्त सेना ने राउद दाऊद को परास्त कर बंगाल और बिहार के मुगल साम्राज्य का हिस्सा बना लिया था। कब? तो 12 मार्च 1576 में। नेक्स्ट पॉइंट है आपका कि 1580 ईस्वी के आसपास अकबर ने बिहार को मुगल साम्राज्य का सूबा या प्रांत बना दिया एवं खान ए खानम मुनीम खां का बिहार का गवर्नर नियुक्त किया। ये इंपॉर्टेंट है, तो याद रखिएगा कि 1580 के आसपास अकबर ने बिहार को मुगल साम्राज्य का सूबा या प्रांत बना दिया और खान ए खानम मुनीम खां को बिहार का क्या बनाया? तो गवर्नर नियुक्त किया। किसने? तो याद रखिएगा, ठीक है। अगला देखिएगा नेक्स्ट पॉइंट है आपका कि कालांतर में अकबर ने मानसिंह को बिहार का सूबेदार नियुक्त किया। ये अकबर कालीन सबसे प्रसिद्ध सूबेदार थे। याद रखिएगा कि कालांतर में अकबर ने किसे? तो मानसिंह को, याद रखिएगा मानसिंह को सूबेदार नियुक्त किया और ये अकबर कालीन सबसे प्रसिद्ध सूबेदार थे। नेक्स्ट पॉइंट है फ्रेंड्स आपका, देखिएगा कि मानसिंह ने मानसिंह ने रोहतास को अपनी राजधानी बनाई, ठीक है। और नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा कि अकबर के शासनकाल में बिहार में सबसे अधिक विद्रोह हुए थे और सबसे अधिक विद्रोह बिहार में किसके शासनकाल में हुए थे? तो अकबर के शासनकाल में हुए थे, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है कि खान ए आजम मिर्जा अजीज कोका को भी बिहार का गवर्नर नियुक्त किया गया था। ये भी इंपॉर्टेंट है कि और बिहार का गवर्नर किसे नियुक्त किया गया था? तो याद रखिएगा खान ए आजम मिर्जा को, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका कि महेश ठाकुर के विद्वता से प्रसन्न होकर 1556 से सत्तावन में अकबर ने उन्हें मिथिला राज्य पुरस्कार स्वरूप प्रदान किया था। किसने किया था? तो महेश ठाकुर के, ठीक है, विद्वत्ता से प्रसन्न होकर किसने? तो अकबर ने किया था। नेक्स्ट पॉइंट है आपका कि अकबर के शासनकाल में ईरानी यात्री अब्दुल लतीफ़ बिहार आया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अकबर के शासनकाल में ईरानी यात्री अब्दुल लतीफ़ कौन आया था? तो अब्दुल लतीफ़ बिहार आया था। अब देखिए फ्रेंड्स हम लोग जहांगीर काल देखते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है। जहांगीर काल यहाँ पे क्या है कि जहांगीर ने लाल बेग उर्फ बाज बहादुर को बिहार का सूबेदार नियुक्त किया। ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कि जहांगीर ने बिहार का सूबेदार किसे नियुक्त किया? तो लाल बेग या बाज बहादुर, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका कि बाज बहादुर ने दरभंगा में एक मस्जिद और नूर सराय नामक सराय का निर्माण करवाया था, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट आपका देखिएगा कि नूर सराय का निर्माण नूर जहां को ठहरने के लिए किया गया था जब वह दिल्ली से बंगाल की ओर जा रही थी तब।
नेक्स्ट पॉइंट है आपका कि बाज बहादुर के बाद इस्लाम खां एवं इसके बाद अबुल फजल के पुत्र अब्दुल रहमान को बिहार का सूबेदार नियुक्त किया गया। ठीक है, उसके बाद किसका नियुक्त किया गया? तो अबुल फजल के पुत्र अब्दुल रहमान को बिहार का सूबेदार नियुक्त किया गया। नेक्स्ट पॉइंट है आपका अब्दुल रहमान ने कुतुब नामक एक फ़कीर के विद्रोह के को सफलतापूर्वक दबा दिया था। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा कि 1615 ईस्वी में नूरजहाँ के भाई इब्राहिम खां को सूबेदार नियुक्त किया गया। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा कि इब्राहिम खां ने मनेर यानी कि पटना में मखदूम शाह दौलत का मकबरा का निर्माण करवाया था। याद रखिए इंपॉर्टेंट है कि इब्राहिम खां ने मखदूम खां दौलत का मकबरा का निर्माण कहाँ करवाया था? तो पटना में। ठीक है, अगला पॉइंट है आपका 1621 ईस्वी में शाह ज़ादा परवेज बिहार का सूबेदार नियुक्त होने वाला प्रथम राजकुमार था। इसके उपरांत यह पद केवल मुगल राजकुमारों को दिए जाने लगा। ठीक है ना, ये पद केवल राजकुमार को दिए दिए जाने लगा। नेक्स्ट पॉइंट है आपका कि जहांगीर के शासनकाल में 1626-27 ईस्वी में मिर्जा रुस्तम सफा शफाबी बिहार के सूबेदार थे। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स आपका शाहजहाँ काल है और ये भी इंपॉर्टेंट काल है। ठीक है, देखिएगा कि सूबेदार सैफ खान ने सोलह सौ अट्ठाईस उनतीस ईस्वी के दौरान पटना में एक मदरसे का निर्माण करवाया, जिसे वर्तमान में सैफ खान का मदरसा के रूप में जाना जाता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा आपका कि 1632 ईस्वी में अब्दुल्ला खान बहादुर फिरोज जंग को बिहार का सूबेदार नियुक्त किया। ठीक, नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा कि फिरोज जंग राजा प्रताप के विद्रोह को कुचलकर इसके राज्य उज्जैनिया यानी कि भोजपुर को मुगल साम्राज्य में मिला लिया था। नेक्स्ट पॉइंट है कि शाहजहां ने अपनी पत्नी मुमताज महल के भाई शाइस्ता खान को सूबेदार नियुक्त किया था। तो ये इंपॉर्टेंट है कि शाहजहां ने अपनी पत्नी मुमताज महल के भाई शाइस्ता खान को सूबेदार नियुक्त किया था। कब? तो सोलह सौ उनचालीस से सोलह सौ तैंतालीस ईस्वी तक। नेक्स्ट है सोलह सौ सत्तावन ईस्वी में अलीवर्दी खान सूबेदार के रूप में नियुक्त किए गए। इसके मुगल उत्तराधिकारी की लड़ाई में शाहजादा सूजा का साथ दिया था। ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ये याद रखिएगा कि सूजा का साथ किसने दिया था? तो इसके मुगल उत्तराधिकारी की जो लड़ाई हुआ था शाहजहां शाहजादा सूजा का साथ दिया था। किसने? तो अलीवर्दी खां सूबेदार के रूप में नियुक्त हुए किए गए थे तब। ठीक है, सोलह सौ सत्तावन ईस्वी में। अब देखिए यहाँ पे औरंगजेब काल है, तो बिहार के सूबेदार के रूप में दाऊद खां कुरैशी की नियुक्ति की गई। कब? तो सोलह सौ उनसठ से चौंसठ में। नेक्स्ट पॉइंट है आपका औरंगजेब का काल में ब्रिटिश यात्री बर्नियर बिहार आया और पटना को देश के बड़े शहरों में से एक माना था। ठीक है, तो याद रखिए यहाँ पे पॉइंट ये है कि औरंगजेब के काल में ब्रिटिश यात्री बर्नियर बिहार आया था। कौन आया था? तो वर्नियर बिहार आया था और पटना के पटना को देश के बड़े शहरों में एक नाम एक माना था।
नेक्स्ट पॉइंट है कि इसी काल में ब्रिटिश यात्री जॉन मार्शल एवं डच यात्री डी ग्रेफी ने बिहार में पड़े अकाल का उल्लेख किया था। किसने किया था? तो जॉन मार्शल और डी ग्रेफी ने। नेक्स्ट पॉइंट है आपका 1702 ईस्वी में शहजादा अजीम बिहार के सूबेदार नियुक्त हुए थे। ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा कि अजीम पटना का नाम अजीमाबाद रखा तथा इसके पुनर्निर्माण में एक करोड़ रुपए खर्च किए थे। इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अजीम पटना का नाम अजीमाबाद रखा, ठीक है, और इसके पुनर्निर्माण एक करोड़ रुपए में खर्च किए गए थे। नेक्स्ट पॉइंट है आपका उत्तरवर्ती मुगल शासक से जुड़े प्रमुख तथ्य। देखिएगा फर्रुख सियार का जन्म पटना में हुआ था, इंपॉर्टेंट है। और फर्रुख सियार प्रथम मुगल बादशाह था जिसका राजाभिषेक पटना में हुआ था, इंपॉर्टेंट है ये कि फर्रुख सियार प्रथम मुगल बादशाह था जिसका राजाभिषेक कहाँ होता था, पटना में। कब हुआ था? तो सत्रह सौ तेरह ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट है आपका कि ख्वाजा कला पटना में दारुल अदल मस्जिद का निर्माण सूबेदार फर्रुख दौला ने करवाया था। किसने करवाया था? तो फर्रुख दौला ने करवाया था ख्वाजा कला पटना में दारुल अदल मस्जिद का निर्माण। नेक्स्ट है आपका कि बिहार में शाह आलम द्वितीय का राजाभिषेक अंग्रेजों के संरक्षण में हुआ था। ठीक है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है कि मुगल काल में बिहार सात प्रमंडल में विभाजित था। कितने प्रमंडल में? सात। बिहार सिख धर्म, देखिएगा तो यहाँ पे पॉइंट क्या है कि सिख धर्म के पहले गुरु नानक देव ने गया, राजगीर, पटना, मुंगेर, भागलपुर के रास्ते राजमहल तक यात्रा की थी। तो ये पहले इंपॉर्टेंट ये है कि सिख धर्म के पहले गुरु कौन थे? तो नानक देव थे। ठीक है, नेक्स्ट है आपका पॉइंट कि नौवे गुरु तेग बहादुर सासाराम तथा गया होते हुए पटना आए। तो याद रखिएगा कि नौवे गुरु कौन थे? तो तेग बहादुर थे। ठीक है, और उन्हें अपनी गर्भवती पत्नी गुजरी देवी को अपने भाई कृपाल चंद्र के पास छोड़कर असम चले गए थे। नेक्स्ट है आपका कि दसवें गुरु गोविंद सिंह का जन्म 26 दिसंबर 1666 को पटना में हुआ था। दसवें गुरु सिख कौन थे? तो गुरु गोविंद सिंह थे, जिनका जन्म 26 दिसंबर 1666 को पटना में हुआ था। तो देखिए फ्रेंड्स, आपका यहाँ पे टॉपिक कंप्लीट होता है और आज अब हम लोग करते हैं क्या, तो टेस्ट ले। ठीक, फर्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि बिहार में तुर्क सत्ता सत्ता का वास्तविक संस्थापक था, तो कौन था फ्रेंड्स? तो वन का राइट आंसर हो जाएगा option number B, Bakhtiyar Khilji. ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, दो नंबर क्वेश्चन है आपका कि बख्तियार खिलजी ने उदंतपुरी बिहार शरीफ पर कब आक्रमण किया था? तो दो का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ग्यारह सौ अंठानवे ईस्वी में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका थ्री नंबर कि इल्तुतमिश ने बिहार में अपना पहला सूबेदार नियुक्त किया, तो थ्री का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मलिक जानी को पहला सूबेदार नियुक्त किया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फोर नंबर कि दरिया खां नुहानी को बिहार का राज्यपाल नियुक्त किया था, तो किसने किया था? तो फोर का राइट आंसर हो जाएगा option number C Sikandar Lodi ने किया था। ठीक है फ्रेंड्स, फाइव नंबर क्वेश्चन देखिएगा कि दिल्ली सल्तनत काल में बिहार के दरभंगा जिले में एक दुर्ग एवं जामा मस्जिद का निर्माण करवाया गया था, किसके द्वारा? तो फाइव का राइट आंसर हो जाएगा option number B Mohammad bin Tughlaq के द्वारा यह निर्माण करवाया गया था। तो फ्रेंड्स आप लोग ऑप्शन यहाँ पे क्लिक देख लीजिएगा आंसर। ठीक है, अब बिहार में अफगान शेरशाह सूरी, तो इससे रिलेटेड हम लोग क्वेश्चन को देखते हैं। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन देखिएगा क्या है कि शेरशाह सूरी के बचपन का नाम था, तो इसका बचपन का नाम क्या था? तो वन का राइट आंसर हो जाएगा option number A Farid Khan. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आपका कि शेरशाह सूरी को शेर खां की उपाधि प्रदान की थी, किसने की थी? मैंने आपको बताया था। तो दो का राइट आंसर हो जाएगा option number C Wahar Khan Nuhani ने की थी। नेक्स्ट है आपका थ्री नंबर क्वेश्चन कि शेरशाह सूरी ने हजरत आला की उपाधि कब धारण की थी? तो थ्री का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में की थी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपका फोर नंबर कि शेरशाह सूरी ने हुमायूं को चौसा के युद्ध में कब परास्त किया था? तो फोर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी में परास्त किया था। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आप लोग इसको पढ़े होंगे तभी आप लोग इसको टेस्ट दीजिए। ठीक है, फाइव नंबर क्वेश्चन है कि शेरशाह सूरी ने किस युद्ध के उपरांत सुल्तान ए आदिल की उपाधि धारण की थी? तो फाइव का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी चौसा का युद्ध। नेक्स्ट है आपका सिक्स नंबर, शेरशाह सूरी ने किस युद्ध में हुमायूं को परास्त कर दिल्ली पर अधिकार कर लिया? तो सिक्स का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कन्नौज या बिलग्राम का युद्ध। सेवन नंबर क्वेश्चन है आपका कि एक प्रसिद्ध कथन मैं मुट्ठी भर बाजरे के लिए लगभग हिंदुस्तान का साम्राज्य खो चुका था, यह किसके यह किसने कहा था? तो सेवन का राइट आंसर हो जाएगा option number D Sher Shah Suri ने। मैंने आपको बताया था ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका एट नंबर कि पट्टा और कबूलियत प्रथा को प्रारंभ किया था, तो एट का राइट आंसर हो जाएगा option number B Sher Shah Suri ने। नेक्स्ट फ्रेंड्स आपको मैं ये भी क्वेश्चन बताया था कि शेरशाह सूरी के काल में भू राजस्व दर कितनी थी? तो नाइन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वन बटा थ्री, एक बटा तीन हो गया। टेन नंबर क्वेश्चन है आपका कि बिहार में शेरशाह का राजनैतिक वर्चस्व किस युद्ध के उपरांत स्थापित हुआ? तो टेन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सूरजगढ़ का युद्ध। अगला क्वेश्चन है आपका ग्यारह नंबर कि शेरशाह का प्रशासनिक प्रयोगशाला था, तो ग्यारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सहसराम।
नेक्स्ट है आपका बारह नंबर क्वेश्चन कि सूर्यवंश का संस्थापक था। तो बारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी शेरशाह। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा थर्टीन नंबर क्वेश्चन है कि शेरशाह ने के पिता कहाँ के जागीरदार थे? तो थर्टीन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सासाराम के जागी जागीरदार थे। नेक्स्ट है फोर्टीन नंबर कि शेरशाह का मकबरा है कहाँ पे? तो फोर्टीन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सासाराम में। पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखिएगा कि मध्यकाल में किस शासक ने पटना का नव निर्माण करवाया था? तो पंद्रह का राइट आंसर हो जाएगा option number D Sher Shah Suri ने करवाया था। सोलह नंबर क्वेश्चन है आपका कि दिल्ली स्थित पुराने किले का निर्माण करवाया था किसने? तो सोलह का राइट आंसर हो जाएगा option number C Sher Shah Suri ने करवाया था। सत्रह नंबर क्वेश्चन देखिएगा कि किस शासक ने प्रत्येक एक कोस की दूरी पर एक सराय का निर्माण करवाया? तो सत्रह का राइट आंसर हो जाएगा option number A Sher Shah Suri ने करवाया था। अगला क्वेश्चन है अठारह नंबर कि शेरशाह सूरी का मकबरा के वास्तुकार थे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो अठारह का राइट आंसर हो जाएगा option number B Alival Khan. ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए यहाँ पे आपका आंसर है तो इसको मैच कर लीजिएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, अब हमारा जो एक नेक्स्ट टॉपिक क्या है कि बिहार में मुगल काल। तो इसके क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि इसका क्वेश्चन क्या है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है कि अकबर ने बिहार और बंगाल को मुगल साम्राज्य का हिस्सा कब बनाया था? तो मैंने आप लोग को बताया था। तो यहाँ पे क्या होगा, वन का ए is right answer बारह मार्च पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में बनाया था। दो नंबर क्वेश्चन है कि बिहार को मुगल साम्राज्य के प्रांत का दर्जा कब दिया गया? तो दो का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी पंद्रह सौ अस्सी ईस्वी में दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका थ्री नंबर कि अकबर ने बिहार को प्रांत का दर्जा देने के उपरांत बिहार का गवर्नर किसे नियुक्त किया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो थ्री का राइट आंसर हो जाएगा option number B Khan e Khanam Munim Khan को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फोर नंबर कि दरभंगा स्थित नूर सराय नामक सराय का निर्माण किसके ठहरने के लिए करवाया गया था? तो फोर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए नूर जहां को। अगला क्वेश्चन है आपका फाइव नंबर कि मुगल काल में निर्मित मखदूम शाह दौलत का मकबरा कहाँ स्थित है? तो फाइव का राइट आंसर हो जाएगा option number C Maner Patna में स्थित है। सिक्स नंबर क्वेश्चन देखिएगा कि बिहार का सूबेदार नियुक्त होने वाला प्रथम मुगल शहजादा था, कौन था? तो सिक्स का राइट आंसर हो जाएगा option number A Parvez. Seven number question देखिएगा कि किस मुगल सूबेदार ने रोहतास को अपनी राजधानी बनाई थी? तो सेवन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मानसिंह। अगला क्वेश्चन है आपका एट नंबर कि वर्तमान में पटना में स्थित सैफ खां का मदरस मदर, मदरसा का निर्माण किसने करवाया था? तो एट का राइट आंसर हो जाएगा option number B Saif Khan ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका नाइन नंबर कि किस मुगल शासक के शासनकाल बिहार में सर्वाधिक विद्रोह हुए? तो नाइन का राइट आंसर हो जाएगा option number B Akbar. Ten number question है आपका कि अकबर कालीन बिहार के सबसे प्रसिद्ध सूबेदार थे। तो टेन का राइट आंसर हो जाएगा option number C Man Singh. Eleven number question है क्या कि शहजादा अजीम को बिहार का सूबेदार किसने नियुक्त किया था? तो ग्यारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी औरंगजेब ने नियुक्त किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका बारह नंबर कि शाहजादा अजीम ने किस शहर का नामकरण अजीमाबाद किया था? तो बारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी पटना। अगला क्वेश्चन है थर्टीन नंबर कि वह प्रथम मुगल सम्राट है जिसका राजा राजाभिषेक बिहार में हुआ था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। तो थर्टीन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी फर्रुखसियार। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को जितना भी पॉइंट या जो भी इसका टॉपिक पढ़ाया हूँ, मैं आपको बताया था कि ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है, तो सब उसी टॉपिक से आपका क्वेश्चन इसमें इंक्लूड किया गया। तो प्लीज़ फ्रेंड्स आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। और फ्रेंड्स हाँ, आप अगर इससे पहले प्राचीन इतिहास बिहार का नहीं देखे होंगे तो प्लीज़ फ्रेंड्स अभी यहाँ पे PCS Maker के प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आप विजिट कीजिए, आपको सभी वीडियो एडुटेरिया का करंट अफेयर का एक एक टॉपिक्स बाय वीडियो मिल जाएगा और एक सेट भी मिल जाएगा जो आपका करंट अफेयर जो लेटेस्ट दो हज़ार इक्कीस में जनवरी से जुलाई तक आया उसका अर्धवार्षिकी का, ठीक है। तो आप उसे भी जरूर देखिएगा फ्रेंड्स और इसे भी आप जरूर देखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका फोर्टीन नंबर कि बिहार में किस मुगल शासक का राजाभिषेक अंग्रेजों के संरक्षण में हुआ? तो फोर्टीन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए शाह आलम द्वितीय। नेक्स्ट है आपका फिफ्टीन नंबर कि पंद्रह सौ छप्पन सत्तावन में मुगल शासक अकबर ने किसकी विद्वता के पुरस्कार में उसे मिथिला का राज्य दे दिया था? तो फिफ्टीन का राइट आंसर हो जाएगा option number B Mahesh Thakur को। अगला क्वेश्चन है सिक्सटीन नंबर कि सिख के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह का जन्म कहाँ हुआ था? तो सिक्सटीन का राइट आंसर हो जाएगा option number A Patna city Patna में हुआ था। और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है सेवनटीन नंबर कि निम्नलिखित सिख गुरुओं में किनका बिहार में से घनिष्ठ संबंध रहा? तो सिक्सटीन का राइट आंसर हो जाएगा option number D Guru Nanak, Guru Tegh Bahadur और गुरु गोविंद सिंह का। तो right answer option number D सही हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स इसका आप लोग आंसर मैच कर लीजिएगा। और हाँ फ्रेंड्स प्लीज़ फ्रेंड्स प्लीज़ अगर आप अगर ये वीडियो अगर बिहार का मध्यकालीन इतिहास आपका एक ही वीडियो में कंप्लीट हो गया तो प्लीज़ फ्रेंड्स आप इसे थोड़ा सा फ्रेंड्स अगर आप किसी भी ग्रुप में हैं तो प्लीज़ आप उसे शेयर जरूर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि फ्रेंड्स आप लोग का अगर आप कमेंट करते हैं तो हमें मोटिवेट फील होता है और मैं और वीडियो आप लोग के लिए अच्छा अच्छा वीडियो प्रोवाइड करूँगा। तो प्लीज़ फ्रेंड्स आप इसे कमेंट जरूर कीजिएगा और आने वाले जितने भी एग्जाम है आपकी बार बिहार एस I part तो जरूर होगा। तो बने रहिए अपने यूट्यूब चैनल PCS Maker पे। और आप अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे फ्रेंड्स तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब कर दीजिए और डेली आप लोग के लिए मैं वीडियो प्रोवाइड करूँगा रात को आठ बजे, ठीक है फ्रेंड्स। और इसका पीडीएफ पाने के लिए telegram से आप ज्वाइन हो जाइए। मिलते हैं फिर एक नेक्स्ट, अब हम लोग जो पढ़ेंगे फ्रेंड्स वो बिहार का आधुनिक इतिहास, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद दोस्तों।